नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं कनेक्ट फैस्शन डिजाइनिंग आज मैं आपको साड़ी में फॉल लगाना बताऊंगी जो बेहत असान और जिसे आप 10 या 15 मिन्ट में बना देंगे इस साड़ी और फॉल को एक बराबर लेना है और इसमें छोटा छोटा टाका लगाना है इस धाग्यों को आप डबल लेंगे तो ज़्यादा सही रहेगा इसको ऐसे छोटे छोटे टाके में लेंगे ताकि इसमें फनीशिंग आए अब साड़ी और फॉल को बराबर करके जो हमने कच्चा किया या पूरे में करना है दोनों की नारियों को एक बराबर लेके जो सिलाई की है वो लास्टे तक करना है और यहां लाके इसको पक्का कर देना ताकि खुलेना साड़ी में जोल ना है इसके लिए हमें इसे बराबर रखना है उसके नीचे चाहिए आप ठाली भी रख सकते हो प्लेट भी रख सकते हो या फिर आप फर्स पे भी इसको बराबर रखके इसमें लंबा लंबा टाका लगा दो ऐसे ताकि यह दोनों बराबर रहें अगर आप ऐसा करते हो तो इसमें जोल नहीं आएगा फोल और साड़ी को पूरे में हमने ऐसे लंबा लंबा टाके से कच्चा कर दिया है अब इसमें हम तुर्पाई स्टाट करेंगे पहले इसको हम पक्का कर लेंगे पक्का करने के बाद इसमें हम तुर्पाई करेंगे पोड़ा सा नीचे की तुर्पाई तुर्पाई सिंगल धागे से करते हैं ऐसे इसको जितना बारिक लेंगी उतनी ही फिनेशिंग और अच्छी आईगी अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर नमस्कार मिलते हैं अगली वीडियो में क्या है